अच्छा तो भैया नमस्ते, स्वागत है आपका Desi Health Upay चैनल में। और बात हम आज करेंगे बांझपन की। कई लोगों की शादियों को कम से कम 5 साल 10 साल हो चुके हैं, लेकिन उनको आज भी संतान सुख से वंचित रहना पड़ रहा है। ऐसे लोग डॉक्टर के चक्कर में जाकर हजारों रुपए खर्च कर चुके हैं। तो भैया इसका सीधा सीधा कारण है कि यदि आदमी है तो आपके वीर्य में शुक्राणु की कमी है, और यदि कोई स्त्री है तो उनके अंडाणु कम है या कमजोर है। तो भैया सबसे बढ़िया इसके लिए एक देसी घरेलू उपाय है। यदि आप विश्वास करो तो आप इस उपाय को कर सकते हैं। आदमी के लिए सबसे पहला उपाय, तो यदि आप आदमी है तो सिंपली लौंग का तेल खरीदिए। लौंग तो आपने देखी है, लौंग का तेल खरीदिए। सुबह के समय में आधा एक गिलास पानी आप गर्म कर लीजिए हल्का सा, और उसमें एक बूंद लौंग के तेल की डालकर पी लीजिए। आप यह कंटिन्यू रखिए। इससे क्या होगा कि आपके शुक्राणु की मात्रा बढ़ जाएगी और शुक्राणु भी स्ट्रांग रहेंगे। दूसरा, लेडीज के लिए, तो माताएं बहनें जो भी है इनके लिए सबसे बढ़िया आयुर्वेदिक उपाय है चूना। चूना तो आपके घर में आसानी से मिल जाता है। आपको करना क्या है, गेहूं के दाने के बराबर चूना लेकर इसे गन्ने के रस में मिलाकर पीना है। अब आप बोलेंगे कि डेली तो गन्ने का रस मिलता नहीं भैया, तो कैसे पिए? तो आपको यदि गन्ने का रस डेली नहीं मिल रहा है तो आप चूने को दही में मिलाकर भी खा सकते हैं, दाल में मिलाकर भी खा सकते हैं। यानी आप जिस तरीके से चूने को खाना चाहें खा सकते हैं। यह उपाय आप कंटिन्यू करिए। इससे क्या होगा कि अंडाणुओं की मात्रा बढ़ जाएगी और अंडाणु भी स्ट्रांग होंगे। यह एक शर्तिया उपाय है। आपने डॉक्टर के पास हजारों रुपए खर्च कर दिए हैं, लेकिन परिणाम जीरो हुआ। अब यदि आप थक चुके हैं तो प्लीज़ मेरी राय मानिए और इस उपाय को जरूर करिए। और यदि संतान हो जाती है तो नामकरण के दिन मुझे भी जरूर बुलाइए। भैया यह 100 में से कम से कम 70 लोगों में 80 लोगों में सक्सेस हुआ है यह उपाय। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यह फ्री का इलाज करिए। भैया वैसे भी तो आप कर ही चुके हैं बाकी के इलाज, तो उससे बेटर तो यह है कि जो कोई बता रहा है उस तरीके का भी इलाज करे, देसी इलाज भी करे। तो भैया एक ही कहूँगा कि यह वीडियो यदि पसंद आया हो तो इसे शेयर करिए, ताकि अन्य जो लोग हैं जिनको संतान चाहिए, जो संतान के लिए तड़प रहे हैं, ऐसे लोगों को यह वीडियो मिले और वे इस उपाय से फायदा ले सके। तो अंत में एक ही कहूँगा, इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको इसी तरीके की जानकारियाँ मिलती रहे। धन्यवाद।